गाइस जब भी हम IDFC First bank के WOW क्रेडिट कार्ड का कोई वीडियो बनाते हैं तो उस वीडियो में अक्सर एक कमेंट हमें देखने को मिलता है कि सर हमने अगर IDFC First bank का ये WOW क्रेडिट कार्ड ले लिया तो IDFC First bank हमारे लिए कितने दिन बाद कोई अनसिक्योर क्रेडिट कार्ड का ऑफ़र देगा? ये क्वेश्चन अधिकतर लोगों के दिमाग में बनता है। तो आपको बता दूँ कि आपका क्वेश्चन बिल्कुल सही है और हमारे दिमाग में भी ये क्वेश्चन बना था। चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को बिना किसी देरी के। नमस्कार, मेरा नाम है मनीष प्रजापति, आप देख रहे हैं MK Tech Support चैनल पर। अगर आप पहली बार आए सब्सक्राइब कर देना, वीडियो पसंद आती तो एक लाइक ज़रूर कर देना। अब सबसे पहला आपका क्वेश्चन ये बनता है कि भाई IDFC First bank में अगर हमने ये कार्ड ले लिया तो Bank हमारे लिए कोई अनसिक्योर क्रेडिट कार्ड देगा कि नहीं देगा? तो आप यहाँ पर लाइव देख सकते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। सबसे पहले हमने IDFC First bank का WOW क्रेडिट कार्ड लिया था। इसके बाद हमें IDFC First bank में फर्स्ट क्लासिक क्रेडिट कार्ड मिला और इसके बाद फिर हमारे लिए IDFC First bank में first power plus credit card मिला, जो कि एक रुपए क्रेडिट कार्ड है। तो ये डाउट आपका क्लियर हो जाना चाहिए। काफी सारे लोगों को ऐसा लगता है कि अगर हमने किसी Bank में FD करके क्रेडिट कार्ड ले लिया तो Bank वाला हमको क्यों कोई अनसिक्योर क्रेडिट कार्ड देगा? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, आपको अनसिक्योर क्रेडिट कार्ड भी मिल सकता है अगर आपने FD वाला कार्ड भी लिया है तो। इसके अलावा बहुत सारे लोग पूछते हैं कि अगर हमने WOW क्रेडिट कार्ड को ले लिया, उसके कितने दिन के बाद हमें कोई अनसिक्योर क्रेडिट कार्ड का ऑफर आता है Bank की तरफ से। तो हम चलते हैं एक बार स्टेटमेंट देखते हैं और आपको दिखाते हैं कि हमने कब कौन सा कार्ड लिया है। तो यहाँ पर चलते हैं हम व्यू स्टेटमेंट पे और यहाँ पर देखिए अभी हमारा सेलेक्ट है WOW क्रेडिट कार्ड, यहाँ पर दिख रहा होगा, और ये 2023 का ऑप्शन आ रहा है, यानी कि 2023 में हमने इस क्रेडिट कार्ड को लिया है, ठीक है जी। और हम चलते हैं नीचे लास्ट में बिल्कुल, तो लास्ट में देखेंगे आप लोग जो फर्स्ट हमारा क्रेडिट कार्ड का स्टेटमेंट था वो था 17 मार्च 2023 का, यानी कि हमारे लिए ये क्रेडिट कार्ड मार्च 2023 में मिला था, ठीक है जी। अब हम एक बार आपको दिखाते हैं अपने फर्स्ट क्लासिक क्रेडिट कार्ड का स्टेटमेंट कि हमारे फर्स्ट क्लासिक क्रेडिट कार्ड का स्टेटमेंट फर्स्ट बार कब जनरेट हुआ था। तो आप यहां पर ऊपर देख सकते हैं फर्स्ट क्लासिक क्रेडिट कार्ड हमने सेलेक्ट कर लिया यहां से, और ये भी हमारा क्रेडिट कार्ड 2023 में बना हुआ है और इसका जो फर्स्ट स्टेटमेंट है ये यहां पर आपको दिख रहा होगा 19 अप्रैल 2023। तो अगर आप दोनों क्रेडिट कार्ड का डिफरेंस देखेंगे तो आपको केवल एक महीने का अंतर आएगा, यानी कि हमने अपना IDFC First bank में FD करके WOW क्रेडिट कार्ड लिया, इसके एक महीने बाद हमारे लिए फर्स्ट क्लासिक क्रेडिट कार्ड का ऑफर Bank की तरफ से मिल गया था। WOW क्रेडिट कार्ड मिला हमारे लिए मार्च में और फर्स्ट क्लासिक क्रेडिट कार्ड हमारे लिए मिला अप्रैल में। और फर्स्ट क्लासिक क्रेडिट कार्ड मिलने के पांच महीने बाद हमारे लिए यहाँ पर first power plus credit card भी मिल गया। तो इस Bank में हमने FD वाला क्रेडिट कार्ड लिया, इसके बाद हमें लगातार पाँच महीने के अंदर में ही दो क्रेडिट कार्ड का ऑफ़र दिया गया। तो टोटल हमारे पास IDFC First bank के वैसे तीन क्रेडिट कार्ड हैं। अब यहाँ पर आपको केवल तीन क्रेडिट कार्ड शो हो रहे हैं, लेकिन अगर आप IDFC First bank के एप्लीकेशन में देखेंगे इनको तो छह क्रेडिट कार्ड दिखेंगे, क्योंकि हमने इन क्रेडिट कार्ड के बेस पर एक एक और यूपीआई वाला क्रेडिट कार्ड भी लेकर रखा है, जिसका नाम है फर्स्ट डिजिटल क्रेडिट कार्ड। लेकिन पता नहीं यूपीआई वाले क्रेडिट कार्ड ब्राउज़र में क्यों शो नहीं होते। यहाँ पर केवल आपको तीन ही क्रेडिट कार्ड दिखेंगे, लेकिन एक्चुअली में इनके यहाँ पर एक एक और क्रेडिट कार्ड मिला हुआ है, तो हमारे पास टोटल छह क्रेडिट कार्ड वैसे तो। तो आपका यहाँ पर यह डाउट क्लियर हो जाना चाहिए कि अगर हमने WOW क्रेडिट कार्ड ले लिया, दूसरा कार्ड मिलेगा कि नहीं मिलेगा, तो बिल्कुल मिल सकता है आपको, ऐसे कुछ यहाँ पर कंडीशन नहीं है। अब बहुत सारे लोग बाद में कमेंट करेंगे कि आपको ये WOW क्रेडिट कार्ड के बेस पर दो कार्ड मिले हुए हैं, फर्स्ट क्लासिक और फर्स्ट पावर, ये कैसे मिले, क्या आपने अप्लाई किया या फिर Bank ने प्री अप्रूव ऑफर में दिए? तो आपको हम बता दें कि ये कार्ड हमारे लिए ब्रांच के द्वारा दिए गए हैं प्री अप्रूव बेसिस पर, यानी कि मिले तो प्री अप्रूव ही है, लेकिन हमारे पास किसी प्रकार का इनका कोई प्री अप्रूव का मेल, एसएमएस या फिर कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आया, ना ही हमने इस कार्ड को अप्लाई किया। हमारा जहां पर अकाउंट खुला है ब्रांच में, उस ब्रांच में हमारे इन क्रेडिट कार्ड का ऑफर आया था, तो ब्रांच मैनेजर ने हमारे लिए कॉल किया था और बस केवल एक ओटीपी पूछा था और ओटीपी पूछ के हमारा कार्ड अप्लाई कर दिया था। इंस्टेंटली पाँच मिनट के अंदर जो क्रेडिट कार्ड है हमारे एप्लीकेशन में शो हो गया था। ना तो कोई इनकम प्रूफ लगा, ना कोई केवाईसी हुई, ना किसी प्रकार का कुछ भी नहीं लगा। तो WOW क्रेडिट कार्ड मिलने के बाद दोनों क्रेडिट कार्ड सेम इसी प्रोसेस से हमारे लिए ब्रांच द्वारा दिए गए थे। तो जरूरी नहीं है कि आपको ब्रांच से ही कॉल आए, आप डायरेक्ट भी अप्लाई कर सकते हो। अगर आपके WOW क्रेडिट कार्ड को दो चार छह महीना हो चुका है तो आप डायरेक्ट भी अप्लाई करके देखिएगा, हो सकता है कि आपको डायरेक्ट ऑफर मिल जाए Bank की तरफ से, तो उसका भी हम लिंक डाल देंगे डिस्क्रिप्शन में, आप अप्लाई करके देख सकते हो। इसके अलावा Bank आपको प्री अप्रूव बेसिस पे भी क्रेडिट कार्ड दे सकती है, तो आपको प्री अप्रूव का एसएमएस या फिर मेल मिल जाएगा या फिर आपको एप्लीकेशन में ही कहीं शो हो जाएगा, तो आप वहां से भी इसको अप्लाई कर सकते हैं अगर आपको ऑफर मिलता है तो। इस कार्ड के बारे में तो आप लोग जानते होंगे, ये एक life time free credit card है, किसी प्रकार का कोई चार्ज इस पर आपको नहीं देना होता है और ये एक सिक्योर क्रेडिट कार्ड है, यानी कि यहाँ पर आपको एक अमाउंट की एफडी करनी होती है। अगर आपका अकाउंट है IDFC Bank में तो आपको दो हज़ार रुपये की एफडी करनी पड़ेगी कम से कम। अगर अकाउंट नहीं है तो पाँच हज़ार रुपये की एफडी करके आप इस कार्ड को बना सकते हैं। और इस कार्ड को बनाने के लिए किसी प्रकार का कोई सिविल स्कोर का आवश्यकता नहीं होता है। अगर आपका सिविल स्कोर जीरो भी है तब भी ये कार्ड आपको मिल जाएगा और इनकम प्रूफ वगैरह तो कुछ लगता ही नहीं है। हंड्रेड परसेंट ऑनलाइन प्रोसेस से आप इस कार्ड को बना सकते हैं। अगर आप इस कार्ड को अप्लाई करना चाहते हैं तो हम लिंक डाल देंगे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो Bank की तरफ से तो इस कार्ड के बेस पर हमारे लिए दो कार्ड दिए गए हैं, लेकिन मैंने अपने IDFC First bank के WOW क्रेडिट कार्ड के ब्याह पर कम से कम दो तीन क्रेडिट कार्ड और लिए हुए।
अब वो कैसे लिए तो उसको भी समझ लो, ये बात आपके बहुत काम आएगी। देखो, हमने यहाँ पर हाई अमाउंट की एफडी की थी, यानी एक लाख रुपए की एफडी की थी IDFC First bank में और अपना WOW क्रेडिट कार्ड अप्लाई किया था। आपने यहाँ पर देख लिया एक लाख की लिमिट है तो एक लाख की एफडी की थी। और मेरे पास हाईएस्ट लिमिट वाला यही कार्ड है। बैंकों से बहुत सारे कार्ड मिले हुए हैं, लेकिन किसी पर लिमिट है पच्चीस हजार का, किसी पर पैंतीस हजार का, किसी पर सत्तर हजार का, अस्सी हजार का, लेकिन एक लाख से ऊपर मेरा किसी भी क्रेडिट कार्ड का लिमिट नहीं है। तो इस कार्ड का लिमिट है एक लाख रुपए। और मैंने इस कार्ड को खास करके इसलिए बना के रखा है कि किसी Bank में अगर card to card card apply करना हो तो इस कार्ड से मुझे आसानी से दूसरा वाला क्रेडिट कार्ड मिल जाता है, क्योंकि इसका लिमिट भी काफी अच्छा है और ये कार्ड मेरा ओल्ड भी हो चुका है। तो मैंने इस कार्ड को अभी तक इसलिए बंद नहीं किया है। तो अगर आप इस कार्ड को अप्लाई करने के लिए जा रहे हैं और अगर आपके पास थोड़ा बहुत पैसा है तो मेरा आपको ये राय रहेगा कि कम से कम आप पचास हजार रुपए से ऊपर की एफडी करो, और अगर थोड़ा और पैसा है तो कम से कम एक लाख की एफडी करो। जो यहाँ पर आप एफडी करते हो उस पर ब्याज तो आपको मिलता ही है, आपका पैसा भी सिक्योर रहता है। अगर आप हाई अमाउंट की एफडी करोगे तो आप इस क्रेडिट कार्ड के ब्याज पर किसी अदर Bank में card to card credit card apply कर सकते हो। Card to card credit card apply करते हो तो आपके इस क्रेडिट कार्ड के बिहाफ पर दूसरी Bank आपको क्रेडिट कार्ड इशू कर देता है, जिसमें ना तो कोई इनकम प्रूफ लगता है, ना कोई वेरिफिकेशन होता है, डायरेक्टली आपको कार्ड मिल जाता है। जैसे कि हमने लिए हुए हैं HDFC Bank में, आईसीआईसीआई Bank में भी इस कार्ड के बिहाफ पर कार्ड टू कार्ड अप्लाई किए और वहां पर हमें मिली भी है। तो आप ये तरीका अपना सकते हो। तो आप हाई अमाउंट की एफडी कर सकते हो और card to card credit card लेकर के अगर आपको कोई और Bank में कार्ड मिलता है तो आप इस कार्ड को फिर बंद भी कर सकते हो। कभी भी आप इस कार्ड को बंद कर देंगे, कोई भी चार्ज Bank आपसे नहीं लेगा, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपका कार्ड बंद हो जाएगा। इस कार्ड को बंद करने के लिए बस आपको इनके हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करना होता है और आप कॉल से ही अपने क्रेडिट कार्ड को बंद करने का रिक्वेस्ट करवा सकते हो। हेल्पलाइन नंबर आपके कार्ड के पीछे आपको मिल जाएगा। तीन दिन के अंदर इसका पैसा है जो आपके Bank account में वापस आपको मिल जाता है। तो इस तरीके से आप अपने इस क्रेडिट कार्ड को लेने के बाद किसी अदर Bank में card to card credit card ले सकते हो या फिर IDFC First bank में ही कोई अनसिक्योर क्रेडिट कार्ड को ले सकते हो। अगर कार्ड अप्लाई करना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, बिल्कुल अप्लाई कर सकते हो आप, बहुत ही जबरदस्त कार्ड है।